Hello and welcome to Yashita's kitchen. आज की हमारी traditionalrecipe के साथ मैं आई हूँ, जो है राजस्थानी dhokla. इसे बनाने की सामग्री स्क्रीन पे दी गई है, आप नोट डाउन कर सकते हैं। ये सुपर सॉफ्ट रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी है, spicy donuts है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाने के लिए दो कप आपको गेहूँ का आटा लेना है। फिर इसमें आपको कटा हुआ धनिया पत्ता, मेथी पत्ता और लहसुन और मिर्च का पेस्ट, उसको कूटा भी बोलते हैं, वो भी डालना है। फिर मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा और नमक डालेंगे। मिर्च मसाले अपने अनुसार डालें। अगर ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो लाल मिर्च ज़्यादा डाल सकते हैं। अभी इसमें आधा चम्मच मैं बेकिंग सोडा लूँगी, सोडा नहीं भूलना है, आपको डालना है। फिर इसके बाद दो टेबलस्पून आपको तेल लेना है, तेल या फिर घी जो पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं। फिर इसको मिक्स करें, हाथों की मदद से इसको मिक्स करें। फिर थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और आपको सॉफ्ट डो रेडी करना है। इसका डो सॉफ्ट होना चाहिए और दस मिनट के लिए आपको छोड़ देना है। ये रेसिपी मॉर्निंग में बना सकते हैं, मानसून सीज़न या फिर विंटर सीज़न में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। गरम-गरम खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। एक बार बनाएँगे तो दूसरी बार ज़रूर बनाएँगे आप। ये देखिए मेरा आटा यानी कि डो रेडी हो चुका है और इसकी, इसको दस मिनट के लिए छोड़ना है। फिर इसके गोले बनाएँ और डोनट शेप आपको देना है। इसको तमिल में मेदू वड़ा भी बोलते हैं, मेदू वड़ा शेप देना है आपको। देखिए ऐसे शेप में आपको बनाना है। फिर इसको हम स्टीम करेंगे इडली के कुकर में। इसको पहले हम ऑयल से अच्छे से ग्रीस करेंगे ताकि ये चिपके ना। फिर आपको इसको इस पर प्लेस करना है, रखना है और पच्चीस से तीस मिनट के लिए आपको स्टीम करना है। देखिए पच्चीस मिनट के बाद dhokla बन चुका है, क्रैक हो चुका है। इसको आप चेक कर सकते हैं। देखिए ये एकदम क्लीन है, ये रेडी है। इसको आप गरम गरम dhokla को घी के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा, बहुत ही यमी रेसिपी है। कड़ी या फिर लाल चटनी के साथ, रेड चटनी के साथ आप सर्व कर सकते हैं। मानसून सीज़न विंटर में तो गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ब्रेकफास्ट में भी ज़रूर बनाइएगा। और आपकी रेसिपी कैसी बनी थी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल के साथ बने रहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।